से आप सभी का स्वागत है मेरे प्यारे दोस्तों आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। मेरे प्यारे दोस्त, ये बाल विकास सीरीज का दूसरा पार्ट है। अगर आपने पहला पार्ट नहीं देखा तो पहले उसको जाके देख कर आइए, उसकी लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। उसमें हमने बात किया था विकास के बारे में और अभिवृद्धि के बारे में। ग्रोथ एंड डेवलपमेंट दोनों मिलते जुलते शब्द हैं, तो इसमें हमने पिछले वीडियोज़ में उनके बारे में चर्चा की थी और उनके बारे में अंतर भी देखा था कि इन दोनों के बीच में डिफरेंट क्या होता है मेरे प्यारे दोस्त, ठीक है। तो इन सारी चीज़ों के बारे में वहाँ पे बृहद रूप से चर्चा की जा चुकी है। आज हम बात करेंगे विकास जो है किस कारणों से होता है, ठीक है, इन चीज़ों के बारे में चर्चा करेंगे। बस आपको वीडियो को शुरू से लेकर के अंत तक देखना है और बने रहना है मेरे साथ। चलिए स्टार्ट करते हैं। बात करें मेरे प्यारे दोस्त, विकास के कारण का जो पहला है, का, विकास होने का जो पहला कारण आ जाता है वो आ जाता है परिपक्वन, जिसे कहते हैं मैच्योरनेस, मैच्योरनेशन, ठीक है। बात करें परिपक्वन का तात्पर्य व्यक्ति के आंतरिक अंगों के पूर्ण होने से है और उन गुणों के विकसित होने से है जो उसे वंश परंपरा से प्राप्त होते हैं। अर्थात यहाँ पे कहने का मतलब ये लिया ले, लिया जा रहा है मेरे प्यारे दोस्त कि जो गुण अपने आप की, की पूर्ण अवस्था में आ जाए, जैसे आदमी के अंदर कोई गुण है, उसके सोचने की क्षमता ले सकते हैं आप, उसके बात करने की, उसके तर्क करने की, उसके आ, निर्णय लेने की जो क्षमता होती है, जब ये पूर्ण अवस्था में अपने आप आ जाए, जब वो हर चीज़ों को अच्छी तरीके से पूर्ण रूप से उन चीज़ों को, उन चीज़ों का इस्तेमाल करने लगे, तो समझ लो कि बालक क्या आ जाता है, परिपक्वन में आ जाता है। और ये एक मेन कारण बन जाता है बालक के विकास का। जब वो परिपक्वन में आ जाता है तो वो निर्णय ठीक से लेता है, तर्क सही से करता है और अपनी बातों को सही से रख पाता है। इसी के कारण वो ग्रोथ डेवलपमेंट भी अच्छा करता है, ठीक है। बात करें जो दूसरा कारण हो जाता है मेरे प्यारे दोस्त, वो हो जाता है अधिगम। अधिगम को हम एक और शब्द के नाम से, एक और नाम से जानते हैं, जिसको कहते हैं सीखना, और अंग्रेजी में इसे कहते हैं लर्निंग। जन्म के साथ ही बालक सीखना प्रारंभ कर देता है, अर्थात जैसे बालक जन्म लेता है वहीं से उसका सीखना जो है वो स्टार्ट हो जाता है और अधिगम के द्वारा ही वह नई नई बातों को सीखता है। तो क्या होता है कि जब बालक पैदा होता है मेरे प्यारे दोस्त, तो आप जानते हैं कि उसको कुछ पता नहीं होता रोने के अलावा। धीरे धीरे उन चीज़ों को क्या करने लगता है, सीखने लगता है। अपने आसपास में देखता है कि किस चीज़ के लिए किस तरीके से लोग इशारे कर रहे हैं, कुछ बात कर रहे हैं, उन चीज़ों को ऑब्जर्व करता है और उसके बाद क्या करता है, धीरे धीरे उसके अंदर डेवलपमेंट होने लगता है। जब उन चीज़ों को सीखना सीखना स्टार्ट कर देता है तो उसके अंदर डेवलपमेंट होने लग जाता है। बात करें मेरे प्यारे दोस्त, जो तीसरी तीसरा कारण आ जाता है वो आ जाता है सक्रियता, एक्टिविटी। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है। तो आपका तीसरा कारण इसलिए ये मुख्य हो जाता है सक्रियता कि जब मेरे प्यारे दोस्त परिपक्वन और अधि, अधिगम, क्या परिपक्वन और अधिगम की प्रक्रियाओं के परस्पर सक्रिय होने से विकास की प्रक्रिया को गति मिलती है और परिणामतः व्यक्ति आगे बढ़ता है, ठीक है। जब आदमी के अंदर परिपक्वन आ जाता है और वो किसी चीज़ को लर्निंग स्टार्ट कर देता है, सीखना स्टार्ट कर देता है, अधिगम करना स्टार्ट कर देता है, तो उसके अंतर्गत मेरे प्यारे दोस्त सक्रियता आ जाती है, मतलब वो एक्टिव हो जाता है। और जब यह व्यक्ति, कोई व्यक्ति एक्टिव हो जाता है तो मेरे प्यारे दोस्त वो अच्छी तरीके से क्या कर पाता है, डेवलपमेंट, ग्रोथ कर पाता है। ठीक है, जो चौथा कारण आपका आ रहा है मेरे प्यारे दोस्त, वो आपका आ रहा है संघर्ष। संघर्ष अर्थात स्ट्रगल। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, डार्विन और अन्य विकासवादियों का विचार है कि विकास का कारण है जीवन का संघर्ष और संघर्ष में सफलता। मतलब बाल आदमी जब पैदा होता है तो वो क्या करता है, नई नई परेशानियों से, नई नई चीज़ों से, कभी उसको खुशी होती है, कभी इतना खुशी होती है कि वो बता नहीं सकता, व्यक्त नहीं कर सकता, और कभी इतना दुख हो जाता है कि वो भी उस तरीके से आपको बता नहीं सकता। तो क्या होता है कि उसके ज़िंदगी में जो ये उतार चढ़ाव आता रहता है, तो वो क्या करता है, उन चीज़ों से संघर्ष करता है, उन चीज़ों को फेस करता है, अपनी परेशानियों को फेस करता है। और क्या करता है, जब उन चीज़ों से फेस करता है मेरे प्यारे दोस्त, तो नई नई तरीके निकालता है, नई नए टेक्निक यूज़ करता है। तो जब इन सारी को चीज़ों को वो यूज़ करता है तो वो क्या अच्छे से डेवलप कर पाता है। ठीक है, तो इन चीज़ों के बारे में यहाँ पे हम देख सकते हैं। जो आपका पांचवा कारण आ रहा है मेरे प्यारे दोस्त, वो है जीवन शक्ति और अंतः प्रेरणा। ठीक है, जीवन शक्ति और अंतः प्रेरणा, विटैलिटी एंड इंस्पिरेशन। व्यक्ति में अपना अनुवांशिक प्रदाय होता है और वह एक परिवेश में जन्म लेता है। मतलब मानसिक जो व्यक्ति होता है वो किसी न किसी अपने समूह में, मतलब ऐसा कुछ होता है ना कि जैसे आदमी अलग हो जाता है, सामुदायिक होता है ना, जैसे आप अगर समाजशास्त्र पढ़े होंगे तो उसमें देख सकते हैं कि समाज जो होता है हर व्यक्ति का अलग अलग होता है। तो वो क्या होता है, अपने समाज में जन्म लेता है और परिवेश से प्रेरित होकर जीवन धारण किए हुए आगे बढ़ता है। अर्थात जैसे बालक समझ लो कि अब बालक किसी डॉन के घर में पैदा हो गया, कोई बालक है जो डॉन के घर में पैदा हुआ, अब उसका परिवेश किस तरीके से है, डॉन वाला है, सब कुछ सिस्टम, वो उसका इंटरेस्ट जो है गन की तरफ बढ़ेगा, वो जो है मारना उसको ज़्यादा पसंद आएगा, डर दिखाना, ये सारी चीज़ें उसको काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगेंगी और उसी में वो क्या करेगा, अपने आप को ग्रोथ करेगा। वहीं एक बालक अगर टीचर के घर में जन्म ले ले, ठीक है, तो हालांकि नब्बे परसेंट केस में ऐसा होता है, कुछ अपवाद भी निकल जाते हैं, तो उन चीज़ों के ऊपर ध्यान मत दीजिएगा, क्योंकि हर चीज़ का अपवाद है और कोई चीज़ पूर्ण नहीं है। ठीक है, तो बात करें मेरे प्यारे दोस्त, तो क्या होता है कि जब कोई बालक टीचर के घर में जन्म ले लेता है तो उसका जो दिमाग होता है, उसका जो माइंड होता है, वो क्या करने लगता है, अपने जीवन को आगे बढ़ाने के लिए क्या करने लगता है, उसके दिमाग में ये सारी चीज़ें चलने लगती है कि क्या पढ़ें और क्या बनेंगे। वो एक लक्ष्य निर्धारित करता है कि उसको पुलिस बनना है, डॉक्टर बनना है, मास्टर बनना है, जो कुछ भी बनना है उसको, वो अपना निर्धारण कर लेता है और उसी में क्या करने लगता है, अपने हिसाब से चलना स्टार्ट कर देता है। वो थोड़ा बहुत मार पिटैया से इन सब चीज़ों से दूर रहता है। तो ये उसके प्रवेश का जो होता है वो पड़ता है, वो जो इंस्पिरेशन जिनसे लेता है उसका प्रभाव जो है पड़ता है, और यही कारण जो होता है आदमी के डेवलपमेंट का एक मेन कारण बन जाता है। I hope आपको विकास के कारण के बारे में काफ़ी ज़्यादा समझ में आया होगा। तो अगर समझ में आया है तो वीडियो को फटाफट लाइक कर दो। बात करें, अब देख लेते हैं कि विकास की विशेषताएं क्या होती हैं। जैसे कुछ चीज़ें अभी हमने क्या विकास के बारे में पढ़ा, उसके परिभाषा देखी, उसका अर्थ देखा। उसके बाद हम लोगों ने क्या देखा मेरे प्यारे दोस्त, अभिवृद्धि देखी, अभिवृद्धि की परिभाषा, अभिवृद्धि का अर्थ देखा, दोनों में अंतर देखा। अभी हमने विकास के कारण के बारे में पढ़ा और अब हम बात करने वाले हैं विशेष विकास की विशेषताओं के बारे में, ठीक है। तो देखते हैं, स्टार्ट करते हैं। जो पहली विशेषता इसमें है कि विकास एक निश्चित प्रतिरूप है। मतलब आप समझो यहाँ पे आ specific, specific pattern of development, मतलब जो डेवलपमेंट होता है मेरे प्यारे दोस्त वो क्या एक, क्या बोल सकते हैं, एक विशिष्ट, एक अलग तरीके का एक निश्चित पैटर्न पे चलता है। जो विकास होता है एक निश्चित पैटर्न पे चलता है, एक तरीके से आप समझ सकते हैं विकास एक निश्चित क्रम होता है, ठीक है। मतलब एक के बाद एक, इस तरीके से आप समझ सकते हो। यह क्रम विभिन्न नस्लों में एक समान हो, समान होता है। मतलब इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप किस नस्ल में पैदा हुए हैं, ठीक है। अगर आप यहाँ भारत में हुए हैं, चाहे ऑस्ट्रेलिया में हुए हैं, चाहे अमेरिका में हुए हैं, चाहे पाकिस्तान, अफगानिस्तान, कहीं भी आप हुए हैं, तो उसके ऊपर उसका कोई प्रभाव नहीं पड़ता। बस क्या विकास जो है सभी बच्चों के साथ एक समान होता है। उदाहरण के लिए पहले बालक बैठना सीखता है तो अपने यहाँ भी बैठना सीखेगा, अमेरिका में भी बैठना सीखेगा और इंग्लैंड में भी बैठना सीखेगा। ऐसा नहीं कि वहाँ पे वो उड़ना स्टार्ट कर देगा। फिर वह खड़ा होने, खड़ा होना और बाद में चलना सीखता है। इसी प्रकार पहले अगले दांत निकलते हैं फिर पीछे के। तो ये सारी चीज़ें जो होती हैं एक निश्चित क्रम में एक स्पेसिफिक, क्या बोलते हैं, स्पेसिफिक पैटर्न को फॉलो करते हुए ये चीज़ें चलती हैं, ठीक है। बात करें जो दूसरी विशेषता है विशेष विकास की, वो है निरंतर विकास की विशेषता है। मतलब डेवलपमेंट जो है ये कंटिन्यू होता ही रहता है, मतलब रुकता नहीं है। हाँ, विकास रुक जाता है, कम या ज़्यादा नहीं होता, बस ये होता रहता है। मतलब समझो बात को अभी ठीक से अच्छे अच्छे समझ में आएगा। बाल विकास की प्रक्रिया गर्भावस्था से लेकर परिपक्वावस्था तक निरंतर चलती रहती है, ठीक है। मतलब जब बालक पेट में आता है और जब तक वो परिपक्व नहीं हो जाता तब तक ये प्रक्रिया क्या होती रहती है, चलती रहती है। बाल विकास की गति कभी तीव्र होती है तो कभी मंद होती है। मतलब विकास जो है कभी तीव्र भी हो सकता है और कभी मंद हो सकता है, लेकिन ये रुक नहीं सकता, मतलब एकदम अस्थायी रूप से। कोई भी शारीरिक अथवा मानसिक गुण अकस्मात प्रकट नहीं होता, अपितु उसका धीरे धीरे विकास होता है। तो मनुष्य के अंदर जो शारीरिक विकास ले लो या मानसिक विकास ले लो, या आदमी जैसे आज चल के आप समझो कोई चीज, कोई आदमी है आगे चल के समझ लो वो डीएम बना, ठीक है, या आई ए यूपीएससी की परीक्षा उसने क्वालिफाई की और फर्स्ट रैंक लेकर के आया, या फिर समझ लो वो कोई अच्छा इंजीनियर बन गया या फिर कोई अच्छा टीचर बन गया। तो ये एक दिन की उपज नहीं है कि रात में उसने सोचा और उठा आराम से, उसके बाद क्या किया, इस चीज को शुरू कर दिया, दो चार महीने में अपना क्लियर कर दिया, ऐसा नहीं है। उसके दिमाग में ये चीजें क्या होती, शुरू से पनपना स्टार्ट होती हैं, ठीक है। ऐसा ही शरीर में भी होता है, कोई चीज छो-, छोटे से स्टार्ट होती है, धीरे धीरे करके धीरे धीरे करके ये चीजें क्या होती हैं, बढ़ती हैं, निरंतरता बढ़ती रहती हैं, ठीक है। ये चीजें क्या होती है, जब उसके दिमाग में वो चीज रहता है, या शरीर के अंग को ही ले लो, अगर वो चीज थोड़ा सा निकल आया, मतलब एक तरीके से समझ लो, जैसे अभी आदमी का बॉडी जो है एक बैग थोड़ी ना होता है कि आज रात को सोए, कल आज 20 किलो के थे, कल तुम 300 किलो के हो गए, ऐसा तो होगा नहीं। आज तुम 20 किलो के थे, 5 दिन बाद तुम 2 किलो और बढ़ोगे, 10 दिन बाद फिर ऐसे धीरे धीरे करके 100-100 ग्राम, 200-200 ग्राम तुम बढ़ते चले जाओगे, ठीक है। तो ये क्या है, कंटिन्यूटी है, ठीक है। बात करें जो विकास का जो तीसरी विशेषता है मेरे प्यारे दोस्त, वो है विकास सामान्य से विशिष्ट अनुक्रियाओं की ओर होता है। Development proceed from general to specific response. विभिन्न बातें अध्ययन अध्ययनों से विदित हुई, मतलब विदित हुई हैं, मतलब हमारे सामने आई हैं कि गति संबंधित गति संबंधी एवं मानसिक विकास के पक्षों में बालक पहले सामान्य अनुक्रिया करता है, बाद में वो विशिष्ट अनुक्रिया करता है, समानता यह क्रम बढ़ता रहता है। अर्थात जो बालक होता है वो क्या करता है, पहले सामान्य चीजें, जैसे अभी कोई बालक है, आप उदाहरण के लिए समझो छोटा सा बच्चा है, उसके सामने एक छोटा सा, बहुत छोटा सा, समझ लो 2 से 3 इंच का रख लो, एक सेंटीमीटर का रख लो, ठीक है, 3 सेंटीमीटर का एक गुड्डा रख दो और एक कम से कम बड़ा सा 1 मीटर का गुड्डा रख दो उसके सामने, ठीक है। अभी देखो उस किस गुड्डे को, मतलब जो टैडी होता है उसको किस वाले को वो चूज करेगा आपके हिसाब से, तो वो क्या करेगा, बड़े वाले को चूज करेगा। मतलब बालक जो है पहले सामान्य चीजों को जल्दी ऑब्जर्व करता है, फिर धीरे धीरे वो अपना दिमाग लगाना स्टार्ट करता है और फिर क्या करता है, वो छोटी छोटी चीजों पे भी ध्यान देना शुरू कर देता है। मतलब वो कोई काम करेगा तो पहले आसान वाला करेगा, फिर धीरे धीरे उसमें कठिनता, जैसे आप गेम खेलते हो तो गेम का लेवल पहले क्या होता है, बिल्कुल लो होता है, फिर धीरे धीरे गेम का लेवल क्या होता जाता है, बढ़ता जाता है। तो वही चीज यहाँ पे बताया जा रहा है, जो बा-, बालक का विकास होता है वो पहले क्या होता है, आराम से सामान्य रूप से स्टार्ट होता है, फिर वो धीरे धीरे बढ़ता रहता है। यही चीज हमारी पढ़ाई में भी फॉलो होता है मेरे प्यारे दोस्त। अगर आप सोचो कि आज से ही हम 10 घंटा पढ़ना स्टार्ट कर दें, ऐसा बिल्कुल संभव नहीं है। आप स्टार्ट करो 25 मिनट 20 मिनट से स्टार्ट करो, धीरे धीरे 10-10 20-20 मिनट बढ़ाते रहो, ज़्यादा समय नहीं लगेगा। महीने भर के बाद तुम क्या 3 से 4 घंटे इतनी आसानी से कवर कर लेने लगोगे कि तुमको खुद ही नहीं विश्वास होगा कि ऐसा संभव कैसे हुआ है, ठीक है।
ये हो गया। जो आपका पांचवा नियम आ जा रहा है मेरे प्यारे दोस्त, नियम क्या कह रहे हैं, विशेषता जो आ जा रही है वो आ रही है कि विकास की गति वैयक्तिकता भिन्न, विकास की गति में वैयक्तिकता भिन्नता होती है। मतलब एक वैयक्तिक भिन्नता होती है, individual difference in rate of development. प्रत्येक बालक और बालिकाओं के विकास का अपना स्वयं क्रम होता है जिसमें वैयक्तिक भिन्नताएं पाई जाती हैं। एक ही आयु के दो बालक दो बालिकाओं अथवा एक बालक एक बालिका के शारीरिक, मानसिक, सामाजिक आदि विकास में वैयक्तिक भिन्नता परिलक्षित होती है। स्किनर ने ठीक ही कहा है, विकास के स्वरूपों में वैयक्तिक भिन्नताएं पाई जाती हैं। जैसे आप समझो, एक बालक जो रोड पे गुब्बारा बेच रहा है और एक बालक जो आपके घर में है वो भी आठ साल का है और आपके घर का बच्चा भी क्या है, आठ साल का है, लेकिन आपके बालक का जो विकास है वो अलग तरीके से हो रहा है और जो बेचारा गुब्बारा वहां पे बेच रहा है, पेपर बेच रहा है, जो पानी बेच रहा है, उसका विकास अलग तरीके से होगा। तो इस क्या होता है कि प्रत्येक बालक में वैयक्तिक भिन्नताएं पाई जाती हैं, ठीक है। तो ये चीजें आप समझो। यहाँ पे वो क्या हो जाता है, आप समझो अभी आपका बच्चा जो है वो अपने आप को संभाल नहीं सकता, उसको संभालने के लिए आपके घर वाले लगे रहते हैं। अभी मुश्किल से आठ साल का हुआ है और एक आठ साल का बच्चा वो है जो रोड पे हजारों गाड़ियां आ जा रही हैं, वहां पे वो चल के उन चीज़ों को बेच रहा है और पैसे इकट्ठे करके अपने शाम के भोजन का और अपने रहने का इंतजाम कर रहा है। तो आप समझ सकते हैं क्या होता है कि विकास की एक खासियत, एक खूबी, एक विशेषता ये भी होती है कि ये प्रत्येक व्यक्ति में अलग-अलग तरीके से होता है, ठीक है। चलिए बात करें शरीर के विभिन्न अंगों के लिए विकास विभिन्न दर पर होता है, ठीक है। मतलब ऐसा नहीं है कि अगर आपका हाथ जो है एक इंच बढ़ा तो आपका सिर भी एक इंच बढ़ जाएगा, आपकी उंगली भी एक इंच बढ़ जाएगी और आपका जो पूरा बॉडी है वो एक एक इंच करके बढ़ेगा। जो शरीर का भिन्न अंग होता है मेरे प्यारे दोस्त, वो अपने अपने अनुपात, अपने अपने रेशियो में बढ़ता है, ठीक है। जैसे यहाँ पे देखो, शरीर के विभिन्न भागों का विकास अपनी प्राकृतिक आवश्यकताओं के आधार पर विभिन्न समय में से विभिन्न दर पर होता है। उदाहरण के लिए मस्तिष्क छह से आठ वर्ष के आसपास परिपक्वन नाप का हो जाता है, परंतु इसके बहुत बाद उसकी सक्रियताओं, क्रियाओं में संगठन क्षमता आती है। अर्थात यहाँ पे कह रहे हैं कि जो मनुष्य का अंग होता है, शरीर की जो बॉडी, बॉडी ऑफ पार्ट्स जो होते हैं वो क्या होते हैं मेरे प्यारे दोस्त, एक तरीके से क्या होते हैं, ये अलग अलग अनुपात में अलग अलग रेशियो में ग्रोथ करते हैं। जैसे अगर ले लें कि बालक जो छः से आठ वर्ष का बालक होता है, उसका जो मस्तिष्क होता है वो क्या हो जाता है, परिपक्व हो जाता है। परिपक्व के नाप का मतलब उसका जो नाप होता है वो पूर्ण रूप से हो जाता है, लेकिन उन चीज़ों को वो अपने समाज में रहते रहते काफ़ी समय बाद जो है उन चीज़ों को बेस्ट तरीके से उसमें जो क्या कहते हैं आप समझ लो, उनकी जो क्रियाएं करने का संगठन क्षमता होती, मतलब इकट्ठा करने की जो क्षमता होती है, एक तरीके से बालक सात से आठ वर्ष की आयु में समझ लो पूरे रूप से परिपक्व की जो उसका मस्तिष्क का नाप होता है वो परिपक्व वाला हो जाता है। मतलब इससे अब बढ़ना नहीं है, बस उसमें जो चीज़ें विशेषताएं, जो उसमें गुण गुण एक तरीके से समझ सकते हो, जो उसके गुण होते हैं उनको इकट्ठा करने में उसको काफ़ी ज़्यादा समय लग जाता है। <clears throat> एक मिनट, बात करें मेरे प्यारे दोस्त विकास के अगली विशेषता के बारे में, तो जो आपकी अगली विशेषता है वह है विभिन्न गुणों में सहसंबंध, कोरिलेशन इन वेरियस ट्राइट्स। ठीक है, मतलब बालक के शारीरिक, मानसिक, संवेगात्मक आदि पहलुओं के विकास में परस्पर सहसंबंध होता है। मतलब ये एक दूसरे से क्या रिलेटेड होते हैं। उदाहरण के लिए बालक कुशाग्र बुद्धि के होते हैं, मतलब जो बालक कुशाग्र बुद्धि के होते हैं वे ऊंचाई, ऊंचाई, आकार, सामाजिकता में उत्कृष्ट कोटि के होते हैं। मतलब जो बालक होता है कुशाग्र बुद्धि, मतलब तीव्र बुद्धि, मतलब जो बालक आ, एक तरीके से जीनियस टाइप का रख लो, तो वो क्या होता है, वो सभी चीज़ों में क्या होता है, काफ़ी ज़्यादा परफेक्ट होता है। उसके शरीर का आकार भी अच्छा खासा होता है और उसके और भी सारी चीज़ें जो होती है वो काफ़ी अच्छे और काफ़ी तीव्रता से डेवलप करती हैं। वहीं पे अगर ले लें जो बालक मंद बुद्धि का होता है उसमें अन्य गुणों का विकास क्या हो जाता है मेरे प्यारे दोस्त, कम हो जाता है। जो बालक मंद बुद्धि के होते हैं तो उनका शारीरिक विकास और सब कुछ जो होता है ये प्रभावित हो जाता है। एक चीज़ खराब होने से पूरे शरीर को क्या हो जाता है, प्रभाव पड़ता है, ये यहाँ पे कहना चाहते हैं। तो मतलब इसमें कहने का यही मतलब है कि जो बालक के विभिन्न गुण होते हैं वो क्या होते हैं, एक दूसरे से रिलेटेड होते हैं। अगर एक बढ़ गया तो सारे बढ़ेंगे और अगर एक घट रहा है तो सारे आराम से घटेंगे। समझ में आ गया। चलिए बात करें जो इसका अगली विशेषता है वो है विकास का आगम बताया जा सकता है, मतलब डेवलपमेंट is predicate. अर्थात अगर हम देखें कि बालक किस, जो देखो यहाँ पे क्या बोल रहा है कि चूंकि विकास के लक्षण उसके दर, मतलब अगर देखें हम कि बालक किस किस स्पीड से जो है किसी चीज़ को ऑब्जर्व कर पा रहा है, किस चीज़ स्पीड से उसके अंदर कोई चीज़ें डेवलप हो पा रही हैं, तो अगर इन चीज़ों को हम देखें तो ये बता सकते हैं कि आगे चल के बालक के साथ क्या होने वाला है और वो क्या बनने वाला है। इन चीज़ों को बताना काफ़ी ज़्यादा आसान और स्वाभाविक हो जाता है। ठीक है, चलिए बात करें विभिन्न अंगों को। अगला जो आपका, आपकी विशेषता है वो है कि विभिन्न अंगों के विकास की विभिन्न गति होती है, मतलब different rate of development for different part. जैसे हम ले लें यहाँ पे विभिन्न अंगों के विकास की गति में भिन्नता होती है और यह भिन्नता विकास की संपूर्ण अवस्था तक बनी रहती है। उदाहरण के लिए जन्म के समय शिशु के विभिन्न अंग एक समान नहीं होते बल्कि छोटे बड़े होते हैं। बालकों, बालकों का मस्तिष्क 6 से 8 वर्ष की आयु में परिपक्व हो जाता है। उसके बाद उसके हाथ, पैर, नाक, कान पूर्ण विक-, पूर्ण विकास जो होता है उनका वो किशोरावस्था तक ही हो पाता है। मतलब यहाँ पे कह रहे हैं कि जो बालक के विभिन्न अंग होते हैं वो जो उनका डेवलप होने का जो आप समझ सकते हो ग्रोथ होने का जो अ, स्पीड होता है वो अलग-अलग होता है, अपने अपने हिसाब से होता है। जैसे कि बालक के जो परिपक्व होने, मस्तिष्क के परिपक्व होने का अगर तात्पर्य लें तो वो छः कब से मेरे प्यारे दोस्त 6 से 8 वर्ष के बीच में हो जाता है, पूरा मस्तिष्क परिपक्व हो जाता है। लेकिन उसकी बॉडी को पूरा मैच्योर होने में करीब करीब किशोरावस्था पूरा चला जाता है। ठीक है, किशोरावस्था तक वो हो पाता है। तो अभी देख रहे हो 8 उम्र में, मतलब बाल्यावस्था में ही उसका क्या हो जाता है मेरे प्यारे दोस्त, वो उसकी जो मस्तिष्क होता है वो मेच्योर हो जाती है, लेकिन उसकी बॉडी मेच्योर होने में काफ़ी ज़्यादा समय लग जाता है, किशोरावस्था तक चलती है। तो ये काफ़ी ज़्यादा क्या दिखाई पड़ते हैं, अंतर दिखाई पड़ते हैं, ठीक है। बात करें जो अगला अगली विशेषता है किसकी, विकास की, वो है कि बहुत से तथाकथित समस्या व्यवहार के रूप में अवस्था विशेष होने में होने वाले होने वाले सामान्य व्यवहार होते हैं। मतलब कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो उस एज में, बालक के उस एज में होना स्वाभाविक होता है, लेकिन हम लोग उस चीज़ों को क्या एक बड़े उसमें देखने लगते हैं। जैसे अभी आप यहाँ पे देख लो कि प्रारंभिक अवस्था में कुछ ऐसे व्यवहार होते हैं जैसे तुतलाना, आंख झपकाना, दांत से नाखून काटना, तनाव प्रकट करना, भाव आरक्षक आदि। वास्तव में ऐसे व्यवहार स्वाभाविक होते हैं, मतलब ऐसा उन, उस एज में होना काफ़ी ज़्यादा पॉसिबल होता है, कोई पॉसिबिलिटी होती है, स्वाभाविक होते हैं, जो अभिभावक या अध्यापक कभी-कभी नहीं समझ पाते। तो जो उसके माता-पिता होते हैं या जो उसके टीचर होते हैं वो उनको लगने लगता है कि यार ये क्या कर रहा है, मतलब अजीब, ऐसा होना संभव है, स्वाभाविक है, पर और परस्पर एक तनाव व खिंचाव उत्पन्न हो जाता है। ऐसी दशा में बच्चों की आवश्यकताओं एवं विशेषताओं को समझना अत्यंत जरूरी है। तो जब टीचर या अभिभावक इस चीज़ को नहीं समझ पाता कि बालक ऐसा स्वाभाविक है इस उम्र में करना, अगर ये चीज़ उसको नहीं समझ में आ रही तो वो क्या करने लगता है, दोनों के बीच में काफ़ी ज़्यादा तनाव हो जाता है। वो उस चीज़ को बार बार मना करता है, डांटता है, उसी के लिए मारता है, तो दोनों के बीच में क्या हो जाता है, तनाव हो जाता है। लेकिन इस चीज़ को अभिभावक या फिर शिक्षक को समझना चाहिए और इसका जो है उपाय ढूंढना चाहिए। आसानी से भी किसी चीज़ का उपाय मिल सकता है बिना जोर दबाव, जोर और दबाव के, ठीक है। ये चीज़ें समझ में आई। चलिए बात करें जो इसकी अगली विशेषता है वो है मेरे प्यारे दोस्त कि प्रत्येक व्यक्ति समानतया प्रत्येक बड़ी विकासावस्था से होकर गुजरता है। मतलब ये हर व्यक्ति के ऊपर लागू करता है कि हर बालक जो है एक निश्चित व्यवस्था, निश्चित अवस्था से होकर ही गुजरेगा। जैसे इसका तात्पर्य है कि प्रत्येक प्राणी में विकास अपने समय पर और अपनी अवस्था में ही होता है। अब जैसे बालक छोटा सा है अभी, अब वो अगर बाल्यावस्था में है और आप उससे अपेक्षा कर रहे हो कि नहीं वो किशोरावस्था काम करे, कैसे कर पाएगा भाई? क्योंकि ये एक निश्चित क्रम है। बालक पहले पैदा होगा, तब वो शैशवावस्था में आएगा, शैशवावस्था से फिर बाल्यावस्था में, फिर किशोरावस्था में, फिर प्रौढ़ावस्था में। इस, इस जो ये जो आप समझ सकते हो चयन है, इससे सभी को होकर गुजरना पड़ता है, सभी बालक को होकर गुजरना पड़ता है। ये विकास की विशेषता होती है। जो आपकी अगली विशेषता है वो है मेरे प्यारे दोस्त कि विकास की दृष्टि से जीवन का आधारिक समय बाल्यावस्था है। मतलब यहाँ पे कह रहे हैं कि जो जीवन के दृष्टि से देखें, मतलब अगर बालक अपने जीवन में क्या करेगा तो उसका जो बेस है वो उसके बाल्यावस्था में ही बन जाता है, ठीक है। बालक आगे चल के क्या करने वाला है, किस तरीके से करने वाला है, जैसे कहते नहीं कि वो दूध के दांत पालने में, पाँव पालने में ही दिख जाते हैं, कुछ करके ऐसे कहावत है। तो बालक का क्या हो जाता है, बाल्यावस्था में ही पता चल जाता है कि वो आगे क्या करने वाला, उसका फाउंडेशन जो होता है वो हमें बाल्यावस्था में ही पता चल जाता है। जैसे जीवन के प्रारंभिक वर्षों में शारीरिक, मन, बुद्धि, विचार, अभिवृत्ति, आदतें और व्यवहार के प्रतिपा-, प्रतिदर्श का निर्माण होता है। गेसल, इल्ग और एम्स लिखते हैं कि प्रथम दस वर्ष, दशक में मानव की कार्य प्रणाली की नींव और अधिकांश रूप रचना तैयार की जाती है। मतलब जो मैक्सिमम उसकी जो सारी चीज़ें होती हैं वो यहाँ पे कि ही बाल्यावस्था में ही, मतलब पहले स्टार्टिंग के 10 साल में ही सब कुछ उसकी तैयार किए कर दिया जाता है। उसका जो फाउंडेशन होता है वो स्टार्टिंग के 10 साल में ही हो जाता है। ऐसा किसका मानना है, तो गेसल, इल्ग और एम्स, इन लोगों का यह मानना है। ठीक है, बात करें जो अगली विशेषता है मेरे प्यारे दोस्त, तो विकास की जो अगली विशेषता है वह है विकास व्यापक होता है और अभिवृद्धि की तरह सभी व्यक्तियों में भिन्न होता है। मतलब ऑल इंडिविजुअल आर डिफरेंट, मतलब एक तरीके से कह सकते हो कि जो विकास होता है ये व्यापक होता है, किसके, अभिवृद्धि के तरह ये क्या होता है, सभी व्यक्तियों में भिन्न होता है। मतलब अगर देखें यहाँ पे तो आप देख सकते हैं विकास की, ठीक है, क्या विकास की यदि अभिवृद्धि से तुलना करें करते हुए स्पष्ट करें कि यह अभिवृद्धि से अधिक व्यापक कहा जाएगा। इसके अंतरिक्त आप समझ सकते हो कि अगर हम लोग अभी आपने अभिवृद्धि पढ़ा जिसको कहते हैं ग्रोथ, और विकास डेवलपमेंट, मतलब ग्रोथ जो है एक निश्चित समय तक होता है, बालक किशोरावस्था तक जाता है वहीं तक उसका क्या होता है, ग्रोथ हो पाता है। मतलब बॉडी वहीं पे समझ में आ जाती है कि भाई ये 5 फुट 3 इंच का ही रहेगा, अब वहीं पे ग्रोथ रुक गया। लेकिन अगर विकास की बात करें तो बालक जब से पैदा होता है, पैदा क्या जब से गर्भावस्था में आता है तभी से लेकर के और जब तक वो एक्सपायर मतलब मर नहीं जाता है, जब तक वो अपने जीवन को त्याग नहीं देता, अपने शरीर को त्याग नहीं देता, तब तक वो कुछ ना कुछ क्या करता रहता है मेरे प्यारे दोस्त, सीखता रहता है और विकास करता रहता है, डेवलपमेंट करता रहता है। ठीक है, इसके आंतरिक यद्यप सभी व्यक्ति एक निश्चित ढंग से विकास करते हैं, फिर भी उसके विकास शैली स्टाइल अलग-अलग और अपनी होती है, इससे वे भिन्न होते हैं। मतलब जो विकास होता है, डेवलपमेंट होता है मेरे प्यारे दोस्त, वो हर व्यक्ति का अलग-अलग होता है और अपनी अपनी स्टाइल में होता है। ठीक है, सभी का क्या होता है, अलग-अलग होता है और अपनी अपनी स्टाइल में होता है, और इसी के कारण क्या होता है, वे भिन्न हो जाते हैं। ठीक है, सभी व्यक्ति आपस में क्या हो जाते हैं, भिन्न हो जाते हैं। जैसे आप समझ लो कि एक बालक है जो तीव्र बुद्धि का है, वो काफ़ी ज़्यादा स्पीड में कोई चीज़ डेवलपमेंट करेगा, कोई चीज़ सीखेगा तो उसका डेवलपमेंट तीव्र होगा। मंद बुद्धि का बालक धीरे होगा, सामान्य बुद्धि मीडियम में चलेगा। तो इस तरीके से क्या हो जाते हैं, ये सभी लोग आपस में अलग हो जाते हैं। I hope आपको इतनी चीज़ें क्लियर हुई होंगी मेरे प्यारे दोस्त। अगर आपको ये समझ में आ गया कि विकास का कारण क्या है और विकास की विशेषताएं क्या हैं, तो वीडियो को फटाफट लाइक कर दो और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दो ऐसे ही और वीडियोस देखने के लिए। कब?
डेली शाम को सात बजे, डेली शाम को सात बजे बाल विकास की क्लास आपकी होने वाली है। तो वीडियो को फटाफट लाइक करो, सब्सक्राइब करो चैनल को और ऑल वाला बेल आइकन भी दबा देना, जिससे आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे और क्लास आप ज्वाइन कर सकें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में नए जोश नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।